तो दोस्तो नथिंग फोन वान के बारे में आपको तो सुनाई होगा वही जो ओवर हाइफ के वज़े से बहुत पॉप्यूलर हो गये है अब दोस्तो इस फोन की बहुत सारे लाइफ इमेजेस वीडियोस सामने आ गये है साथ इसकी स्पेसिफिकेशन्स ओफिशिल रेंडर्स केमरा स्पेक्स और थोड़ी बहुत प्राइस की डिटेल्स भी सामने आ गये है वह से दोस्तो 12 जुलाई को गलोबल और इंडिया दोनों में ही यह फोन लॉंच होने वाले है आपको बताई होगा लेकिन दोस्तो यहाँ पे नथिंग फोन वान को लेके एक जबर्दस ट्व और आपका दोस्त टेक्ने का जूम्स चनल में आपका स्वागत है और पहले बार और बहुत दिनों के बाद फेज के साथ वीडियो बना रहा हूं बहुत अच्छा फील हो रहे है वैसे आपको कैसा लग रहे है मुझे कमेंट्स पर ज़रूर बताईए ओके सो दोस्तों चलि अलुमिनियम की फ्रेम देखने को मिल जाते है जो रिसाइगल बायो प्लास्टिक है उसी का इस्तमाल यहां पर की गई है लोक्स और डिजान की बात करें तो काफी यूनिक सा डिजान आपको इस फोन के अंदर देखने को मिल जाते है इसे के साथ डिस्प्ले के अगर बात क पर यहां पर आपको एमोलेट का पैनल देखने को नहीं मिलेगा प्रोसेसर की बात करें तो इसमें स्नैप्राइगन की 778G प्लास होने वाले जो मिड्रेंज वाले फोन्स होते हैं बेसिकली 25,000 से लेगे 30,000 के अंदर जो फोन्स होते हैं मतलब है कि अच्छी पर्फॉमेंस आपको देखने को मिल जाते हैं उतना हाई भी नहीं है और अतना लो भी नहीं है यह एक Octa-Core processor है 6NM fabrication पे based है 642 GPU के साथ आप इसमें multitasking और gaming भी अराम से कर लेंगे कोई दिक्कत की बात नहीं है आप camera को लेकि यहाँ पे जो official renders है उसमें बताया गया है इसमें दो camera होने वाले हैं पीछे की तरफ से 50MP की main camera sensor होने वाले है IMX 766 sensor के साथ और इसके साथ एक ultra white sensor जो macro shot भी ले सकते हैं मतलब camera दो होगा उसके अंदर आपको 3 function मिल जाएगा और nothing के तरफ से यहाँ पे कुछ official image sample भी है आप देख सकते हैं तो image की जो quality है आपको बहुत ही अच्छी मिलने वाले है तो rear camera से आप 4K videos को भी record कर सकते हैं 60fps में इसमें 4500 mAh की battery capacity आपको मिल जाएगा और इसके साथ आपको मिलेगा एक 33W की fast charging जो up to 45W तक support कर लेते हैं अब कुछ extra features भी आपको इस phone के अंदर मिलने वाले हैं जैसे की in-display fingerprint scanner, face unlock support, dual speakers लेकिन इसके अंदर आपको 3.5 mm की audio jack नहीं मिलने वाले हैं और यह phone nothing OS पे होने वाले है based on Android 12 price की बात करें तो price को लेकर यहाँ पे बहुत सारे leaks और rumors हैं दोस्तों कुछ leaks कहते हैं के under 30,000 के होने वाले हैं कुछ leaks कहते हैं के 30 से लेके 35 तक होने वाले हैं प्राइस को लेकि कोई official या फिर confirm information नहीं है अब कुछ specifics leaks के according यह phone under 30,000 के भी हो सकते हैं अब इसके price क्या होगा वो तो exact बता नहीं सकते हैं लेकिन एक चीज़ बता सकते हैं कि इसका जो price होगा 35 के अंदर ही होने वाले है 8GB RAM plus 120 8GB storage वाला variant और launch होने के बाद जो starting में sales होने वाले हैं उसमें आपको 2000 का instant discount मिलेगा HDFC bank के credit card से अगर आप HDFC bank credit card से payment करते हैं तो आपको instant 2000 का discount देखने को मिलेगा अब दोस्तो twist यह है कि इस phone की कुछ और hype देखने को मिल सकते हैं तो अगर आप इस phone को buy करने के लिए सोच रहे हैं तो इसको launch होने दो एक दो मंद वेट करो असले reviews देखो उसके बाद अगर आपको ठीक ठक लगता है तो definitely आप इसको buy कर सकते हैं तो दोस्तों यह है nothing phone 1 की price और specs जो मैंने इस वीडियो में आपके साथ share की है तो दोस्तों उमिद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आएगा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like कीजिएगा शेयर कीजिएगा आपने दोस्तों के साथ और अगर आप इस चैनल में पहले बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा हमको सपोर्ट कीजिएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले एसे एक वीडियो लेके तब तक के लिए बाए